गुड मॉर्निंग एवरीवन, आप सभी लोगों का Kalyani IAS Academy के शानदार प्लेटफॉर्म पर बहुत बहुत स्वागत है। करते class start HCF LCM। Almost आज हमारी HCF LCM की लास्ट क्लास होने वाली है, फिर हम नया टॉपिक इनिशिएट करेंगे। चलो करते हैं स्टार्ट। <clears throat> बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, है ना। देखिए, finding the HCF by long division method, है ना। Finding the HCF by long division method, the sequence of quotient from top to bottom 313। भाग विधि द्वारा दो संख्याओं का HCF निकालने के क्रम में अंतिम भाजक 6 आता है तथा भागफल आरंभ से अंत तक 3 1 3 है, तो दोनों संख्याओं का योग ज्ञात करें। अब सुनो मेरी बात, इसको करने से पहले पहले हम डिवीजन मेथड, HCF का डिवीजन मेथड सीख लेते हैं, है ना। देखिए क्या है HCF का डिवीजन मेथड, मैं आपको बताता हूँ, है ना। HCF का डिवीजन मेथड है ना, ठीक है, है ना। डिवीजन मेथड यानी कि भाग विधि, HCF निकालने की भाग विधि। कब जरूरत पड़ती है इस मेथड की? जब हमें पता ही नहीं चले कि दोनों नंबर, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपको बोला 15 और 20 का HCF निकालो, 15 और 20 का HCF निकालो, तो आप तुरंत 15 को पाँच इंटू तीन लिख दोगे, पाँच इंटू चार, HCF यानी कि कॉमन कितना है। तो नंबर को पहले आप ब्रेक करते हो, फैक्टराइजेशन करते हो, गुणनखंड करते हो, उसके बाद जो कॉमन है वो HCF है। लेकिन मान लो बड़े बड़े नंबर आ जाए तो आपको पता ही ना चले कि उसका फैक्टर क्या है, फैक्टराइज ही नहीं हो रहा है, पता ही नहीं चल रहा है किससे डिविजिबल है, बड़े बड़े नंबर आ जाए, फिर उस केस में हम भाग विधि डिवीजन मेथड का यूज, जैसे फॉर एग्जांपल बड़े बड़े नंबर आ गए, मानो मानो बड़े बड़े नंबर आ गए, जैसे फॉर एग्जांपल, एक मिनट मैं नंबर बना लेता हूँ ना, क्वेश्चन बना लेता हूँ आप लोगों के लिए, एक सेकंड दो मेरे को, है ना। देखो अच्छा सा क्वेश्चन बनाता हूँ। हम्म, क्वेश्चन एक तो 18 17, दो नंबर ले रहा हूं, एक 18 17 और एक 989। अब इन दोनों का HCF निकालना है, है ना, इन दोनों का निकालना है हमें HCF, ठीक है। अब आपको पता ही नहीं चलेगा किससे डिविजिबल हो रहा, बहुत मेहनत करनी पड़ जाएगी आपको, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, छोटे नंबर से बड़े नंबर में क्या देंगे, डिवाइड और HCF निकालेंगे। देखिए चलिए, छोटे से बड़े में, ये डिवीजन मेथड क्या होती है, छोटे नंबर से बड़े नंबर में डिवाइड देते हैं ना, ठीक है। चलो 989 से हम डिवाइड देंगे 18 17 में। क्लियर? ठीक है। अच्छा कितनी बार जाएगा? एक ही बार जाएगा शायद ना, यस एक ही बार जाएगा, दो बार में तो बड़ा हो जाएगा। 989, 17 में से 9 गया तो कितना आया? 8, है ना। फिर उसके बाद, अ, 10 में से 8 गया तो 2, और 17 में से 9 गया तो 8, 828 आएगा, है ना। ठीक है। अब क्या होता है ना, रिमाइंडर के सामने पुराने भाजक को कॉपी किया जाता है, पुराने डिवाइजर को जो रिमाइंडर आया उसके सामने कॉपी किया जाता है। चलो अब देखो 828 से कितनी बार जा रहा है? एक ही बार जा रहा है, 828 है ना। 9 में से 8 गया 1, और 8 में से 2 गया 6, यस 9 में से 8 161। अब 161 जो रिमाइंडर आता जा रहा है उसके सामने भाजक ऐसे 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 जलेबी बनती जाएगी। <laughs> तो 828 को भी यहाँ कॉपी कर लेंगे हम। 828 में 161 से डिवाइड देंगे तो 161 से 828 कितनी बार, 828 कितनी बार जाएगा, है ना। तो I think 5 times, hmm, 6 times में बड़ा 5 टाइम्स जाएगा। तो फाइव वन ज़ा फाइव फोर एटी, आठ सौ पाँच माइनस करेंगे 3 आएगा तो 23 आएगा। अब 23 के सामने कौन आ जाएगा? 161। क्लियर। अब आप देखेंगे तो ये 7 बार जा रहा है सीधे, 7 बार में 161 रिमाइंडर आ गया 0 0, है ना। <clears throat> 0 0 रिमाइंडर आ गया। क्लियर। जब तक रिमाइंडर 0 नहीं आए तब तक ये गाड़ी चलती जाएगी। अब HCF कौन होता है? लास्ट डिवाइजर, अंतिम भाजक। लास्ट डिवाइजर होता है HCF, है ना, अंतिम भाजक HCF। क्लियर। अंतिम भाजक HCF। HCF कितना है? 23। क्लियर इतनी बात, ठीक है। अब, अब इसमें क्या है ना, <clears throat> इसी क्वेश्चन में ध्यान देना अब आप लोग, है ना, ठीक है। जस्ट इसी, इसी पर यह क्वेश्चन बना है। अब एक क्वेश्चन मैं यहां से बनाता हूं। मानो हमें ये दो संख्या पता नहीं है, है ना, ठीक है। ये जो दो संख्या है ना, हमें ये दो संख्या पता है। अच्छा, ये दो संख्या कहाँ होती है? इसमें सबसे ऊपर में होती है क्या? यहाँ। तो दो संख्या मान लेते हैं एक्स और वाई। ये भागफल है सारे, ये क्वेश्चन है भागफल। कितने भागफल है इसमें? 4 भागफल है। दूसरा भागफल, ये भागफल एक यहाँ आएगा, एक यहाँ आएगा, फिर उसके बाद एक और भागफल है इसमें, ये 5 यहाँ आएगा, फिर उसके बाद एक और भागफल इसमें 7 यहाँ आएगा, है ना। और इसके बाद रिमाइंडर क्या आया? 0 0। एक क्वेश्चन बना रहा हूं मैं इसी पर। 4 बार एक्शन हुआ कि नहीं हुआ इसमें? 4 भागफल है। तो चलो भागफल आपको दिया है 1 1 5 4 7 और अंतिम भाजक आपको दिया है 23।
क्या दिया है? तेईस। आया समझ में? ठीक है ना? अंतिम भाजक आपको दिया है तेईस, ठीक है। अब यहां से यदि हम देखते हैं, है ना, ठीक है, तो <clears throat> ये सवाल है, क्या सवाल है कि दो संख्या एक्स वाई, उन दोनों का HCF निकालने के लिए जब भाग विधि लगाते हो तो लगातार क्रमागत चार भागफल वन वन फाइव सेवन दिया और अंतिम भाजक लास्ट डिवाइजर जो HCF होता है वो आपको दिया है तेईस। तो बताओ वो एक्स और वाई दो संख्याएं क्या थी? यही इसी में सवाल बनाया कि नहीं बनाया? बस सेम सवाल यहाँ भी है। दो संख्याओं का HCF निकालने के लिए क्रम में अंतिम भाजक छः आता है तथा भागफल आरंभ से अंत तक। भागफल क्या क्या आते हैं? तीन भागफल है इसमें। तीन भागफल यानी कि ऐसे तीन एक्शन हुए होंगे इनके इस भाग विधि में। तो देखो, एक भागफल यहां, दूसरा भागफल यहां और तीसरा भागफल यहां और रिमाइंडर जीरो जीरो। क्या है तीन भागफल इनके? तीन एक और तीन, क्लियर। और अंतिम भाजक क्या है इनका? छह। आया समझ में? और एक्स और वाई आप जानते हैं, एक्स और वाई दो संख्याएं कहां रहती है? यहां पर। तो हमें दोनों संख्याओं का योग पूछा है। <clears throat> उन दोनों संख्याओं का क्या पूछा है? सम पूछा है, क्लियर। कि भैया x प्लस वाई निकाल के बताओ, ऐसा हमसे पूछा है, ठीक है। तो चलिए x प्लस वाई निकालने को हमको बोला है, है ना, ठीक है। तो अब वो तो ठीक है क्वेश्चन, पहले ये जो क्वेश्चन हमने बनाया यहाँ से पहले नंबर ले लिए, क्वेश्चन बिल्ड करा कि नहीं करा। अब सुनिए मेरी बात, है ना। अब हम यहां से पीछे पीछे जाएंगे और एक्स और वाई दोनों पता कर लेंगे। देखो सबसे पहले यहां का वैल्यू निकालिए, तेईस इंटू सात करोगे ना तो यहां का वैल्यू आ जाएगा। तेईस इंटू सात कितना होगा? वन सिक्सटी वन बनेगा यहां का वैल्यू। <clears throat> तेईस इंटू सात करोगे तो वन सिक्सटी वन। क्लियर है इतनी बात सभी को? आएगा वन, देखो वन सिक्सटी वन था कि नहीं था, है ना, ठीक है। अब, अब क्या करोगे, आप जानते हो कि यहां के भाजक को यहां कॉपी किया जाता है, यहां वन सिक्सटी वन है यानी कि यहां भी वन सिक्सटी वन रहा होगा क्या? सोचो, यहां वन सिक्सटी वन है तो यहां भी वन सिक्सटी वन रहा होगा या नहीं? ये देखो, क्योंकि आप यहीं से तो वन सिक्सटी वन यहां कॉपी करते हो कि नहीं करते हो, क्लियर। अब, अब आप जानते हो इन दोनों को मल्टीप्लाई करके इसको जोड़ेंगे तो यहां का वैल्यू बनेगा। <clears throat> जैसे एक, एक कहानी सुनो आप लोग, बीस में, बीस में ना आप डिवाइड करो छः से, छः तिया अट्ठारह, छः से डिवाइड करो बीस में, है ना, एक मिनट, तो छः तिया अट्ठारह रिमाइंडर टू आएगा, क्लियर। अच्छा, अब ये बीस बनाने का तरीका पता है आपको? इन दोनों को मल्टीप्लाई करके उसमें इसको जोड़ दो, छः तिया अठारह, अठारह प्लस दो बीस, अरे भाजक गुणा भागफल धन शेषफल से भाज्य बनता है कि नहीं बनता है? Divisor into quotient plus remainder. तो छः तिया अठारह प्लस दो बीस। वैसे यहाँ भी तो यही लगाया था, जब 161 नहीं पता था तो भाजक गुणा भागफल धन शेषफल तेईस इंटू सात प्लस जीरो ही तो किया था। तो भाजक इंटू भागफल divisor into quotient plus remainder से डिविडेंड बनता है, भाज्य बनता है, तो वही लगाया था मैंने यहाँ पे भी 161, लेकिन जीरो था तो जीरो का यूज नहीं किया, सिर्फ इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लिया। फिर अब 161 यहाँ है तो यहाँ भी 161 होगा, तो फिर से भाजक इंटू भागफल धन शेषफल, इसको देखो ना, भाजक इंटू भागफल धन शेषफल, इतना बड़ा क्वेश्चन नहीं आएगा। देखो यहाँ के न्यूमेरिकल डेटा बहुत छोटे छोटे ओरली हो जाएगा, तो मैंने क्वेश्चन बड़ा बनाया। तो भाजक इंटू भागफल धन प्लस रिमाइंडर, क्लियर। तो 161 इंटू फाइव करेंगे तो ये तो आ जाएगा 805, प्लस 23 करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये 828 आएगा। तो यहाँ आ गया 828। अब जैसे आठ हम समझ गए, यहाँ से उठा के कॉपी किया होगा 828 को, 828 को यहाँ रख दो अभी। <clears throat> क्लियर, इतनी बात ठीक है। अब फिर से भाजक गुणा भागफल धन शेषफल, तो आठ सौ अट्ठाईस इंटू एक प्लस वन सिक्सटी वन, तो इसको करेंगे तो आठ और एक नौ, छः और दो आठ, आठ और एक नौ, नाइन एटी नाइन आएगा। तो यहाँ पे आएगा नाइन एटी नाइन। अब हम समझ गए कि यहीं से कॉपी करके नाइन एटी नाइन लिखा होगा, यानी कि x की वैल्यू नाइन एटी नाइन आ गई। बोलो आ गई या नहीं? यहीं से कॉपी करके इसको लिखा होगा ना नाइन एटी नाइन। अब फिर से भाजक गुणा भागफल धन शेषफल, x की वैल्यू आ गई है, y की वैल्यू निकालनी है, तो नाइन भाजक गुणा भागफल divisor into quotient plus remainder, तो nine eighty nine into one plus eight twenty eight है ना, तो प्लस एट ट्वेंटी एट, क्लियर। तो आठ और नौ सत्रह है ना, आठ और नौ कितना हुआ सत्रह, सत्रह के बाद ग्यारह है ना, ग्यारह के बाद अठारह, अठारह सौ सत्रह। तो y का वैल्यू क्या आया अठारह सौ सत्रह। तो आ गया x का वैल्यू y का वैल्यू नाइन एटी नाइन अठारह सत्रह। बस इन दोनों को जोड़ने का बोले जोड़ दो, मतलब पीछे जाके नंबर कैसे पकड़ना है वापस, समझ में आया इस बेसिस पर। अब यहाँ करेंगे तो भाजक गुणा भागफल एक्स और वाई पता करना है, तो छः तिया अठारह आएगा यहाँ पे, अठारह प्लस जीरो अठारह। फिर हम जानते हैं यहाँ से अठारह यहाँ कॉपी किया तो यहाँ अठारह है। अब फिर भाजक गुणा भागफल अठारह एकम अठारह, अठारह और छः चौबीस आएगा यहाँ पे। अब हम समझ गए कि यहाँ से इसको कॉपी किया है मतलब x का वैल्यू चौबीस है, x का वैल्यू कितना आया चौबीस है ना, ठीक है। तो x का वैल्यू चौबीस आ गया। अब चौबीस तिया बहत्तर, बहत्तर प्लस अठारह तो y का वैल्यू नब्बे आ गया, तो x प्लस वाई, तो x चौबीस और y नब्बे, चौबीस प्लस नब्बे एक सौ चौदह आया कि नहीं आया? आंसर एक सौ चौदह। समझ में आया कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, है ना। <clears throat> क्लियर है सभी को ये, है ना? ठीक है। सो आंसर इज चौबीस प्लस नब्बे यानी कि वन वन फोर। क्लियर है ना? तो चौबीस प्लस नब्बे यानी कि वन वन फोर, नौ और दो ग्यारह, ठीक है। तो आंसर आएगा एक सौ चौदह। क्लियर है? आया क्या समझ में सभी को, है ना? ठीक है। अब देखो इस क्वेश्चन को मैं होता ना तो मैं इतनी माथाफोड़ी नहीं करता, मैं ओरल नहीं निकालता। कैसे निकालता सुनो, सुनना मेरी बात। अंतिम भाजक HCF होता है कि नहीं होता है? अंतिम भाजक क्या होता है? HCF होता है कि नहीं होता है? अंतिम भाजक छः दिया यानी कि ये HCF है ना, छः, HCF छः है। और जो भी नंबर होते हैं वो HCF से डिविजिबल होते हैं हमेशा। अरे नंबर HCF से भागित होते हैं, तो नंबर यदि HCF से भागित है तो नंबरों का योग भी HCF से भागित होगा, सीधी सी बात है। अब इन्होंने नंबरों का योग पूछा है तो जो भी नंबरों का योग होगा वो छः से डिविजिबल होगा ही होगा। ये छः से डिविजिबल नहीं है, कैंसिल। ये छः से डिविजिबल नहीं है, कैंसिल। ये भी छः से डिविजिबल नहीं है, कैंसिल। ठीक है, छः से डिविजिबल केवल एक सौ चौदह। सेकंड्स में आया कि नहीं आया? इसको कहते हैं ज्ञान की गहराइयाँ। नॉलेज की डेप्थ यदि आपके पास है तो आप क्वेश्चन में शॉर्ट में खेल सकते हो। क्लियर? तो आपको पता है अंतिम भाजक छः है, है ना, और छः HCF है, और नंबर जो भी नंबर होते हैं वो HCF से डिविजिबल होते हैं, तो नंबर का योग भी HCF से डिविजिबल होगा। तो नंबरों का योग इन्होंने पूछा है, दोनों नंबर का सम जो भी होगा ये डिविजिबल नहीं है, ये नहीं है, ऑब्वियसली एक सौ चौदह। यदि दो तीन यदि HCF छः से डिविजिबल हो तो फिर हमें करना पड़ेगा, अदरवाइज ऐसा क्वेश्चन हो तो फिर तो टिक करो ना आप सीधे। आया ना समझ में? क्लियर? तो चलो इस प्रकार के क्वेश्चन अब हम कर लेते हैं जो भी है ना। <clears throat> क्लियर है ना? क्लैरिटी आई ना इस क्वेश्चन में? ठीक है, चलो आगे चलते हैं। और कोई क्वेश्चन है इस प्रकार का पीछे भी देख लेते हैं ना। ठीक है, सम ऑफ फर्स्ट, हाँ ये हम कर चुके ना, ये भी कर चुके, एक मिनट आगे ही देखते हैं ना। सेवेंटी सेवन नहीं, सेवेंटी एट नहीं, सेवेंटी नाइन नहीं, एटी नहीं, एटी वन नहीं, एटी थ्री नहीं, एटी फोर नहीं, एक मिनट, टेन टाइम्स द क्वेश्चन नहीं, ये भी नहीं। Number when divided by thirty is remainder, ठीक है, हम्म, ये भी नहीं। दो तीन क्वेश्चन थे यार इस प्रकार के, एक मिनट रुको, है ना। हाँ ये देखो, ये देखो, ये क्वेश्चन है ना, बैक टू बैक दो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है ना। Find the HCF by long division method. The sequence of question from top to bottom is seven six three. Sequence of quotient from top to bottom is seven six and three.
seven six and three, clear. And the last divisor is पंद्रह, लास्ट डिवाइजर इज पंद्रह, ठीक है। योग क्या होगा? जो भी योग होगा वो पंद्रह से डिविजिबल होगा। ये पंद्रह से नहीं, ये पंद्रह से नहीं, क्या ये अब छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ये भी पंद्रह से नहीं, यही आंसर आएगा। अरे एक मिनट, योग निकालना है, अंतिम भाजक पंद्रह है, सात आठ नौ दस ग्यारह, चार पाँच छः सात, अरे ये भी डिविजिबल नहीं है पंद्रह से, पागल है क्या? कोई भी आंसर नहीं है इसमें तो, कोई भी आंसर नहीं है। फिर से पढ़ लेते हो, हमने गलत तो नहीं पढ़ा है ना। फाइंडिंग द HCF सात छः तीन टॉप टू बॉटम क्वेश्चन है और लास्ट डिवाइजर पंद्रह है, अंतिम भाजक क्या है? पंद्रह है, तो जो भी आंसर होगा वो पंद्रह से डिविजिबल होगा ही होगा, सीधी सी बात है, दोनों संख्याओं का योग निकालना है। तो ये भी डिविजिबल, ये तो है ही नहीं डिविजिबल पंद्रह से, ये पाँच से डिविजिबल है लेकिन तीन से भी डिविजिबल होना चाहिए, तो ये भी तीन से डिविजिबल नहीं है, ये भी तीन से, ये सारे रॉन्ग है आंसर इसके। चलो देखो बाय मेथड बताता हूँ, है ना। तो पंद्रह इंटू तीन पैंतालीस आएगा यहाँ पे, यहाँ पे हम जानते हैं यहाँ से यहाँ कॉपी किया गया है तो यहाँ भी पैंतालीस था, तो पैंतालीस इंटू छः कितना आएगा ये दो सत्तर, दो सत्तर प्लस पंद्रह, दो सौ पचासी, पैंतालीस इंटू छः दो सत्तर प्लस पंद्रह कितना आएगा दो सौ पचासी। तो यहाँ भी दो सौ पचासी था या नहीं, क्लियर इतनी बात। दो सौ पचासी इंटू सात प्लस पैंतालीस है ना, प्लस पैंतालीस, क्लियर, ठीक है। तो दो सौ पचासी इंटू सात प्लस पैंतालीस कर लेते, तो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, थ्री छप्पन उनसाठ नौ पाँच चौदह और पाँच उन्नीस, उन्नीस सौ पंचानवे प्लस पैंतालीस है ना, तो ये कितना आएगा, ये आएगा दो हज़ार पैंतालीस, क्लियर है ना, दो हज़ार पैंतालीस। तो ये आया दो हज़ार पैंतालीस है ना। अब हमें क्या करना है यहाँ पे, ध्यान देना सभी लोग, है ना, दो हज़ार पैंतालीस, ठीक है, दोनों को जोड़ना है हमें, है ना, दोनों संख्याओं का योग। तो दो सौ पचासी प्लस दो हज़ार पैंतालीस प्लस दो सौ पचासी, दस बारह तेरह तीन, दो हज़ार तीन सौ तीस आएगा। संख्या यही बनती है ना एक्स और वाई, दो हज़ार तीन सौ तीस आएगा, सारे होंगे, पागल है ऑप्शन वाला, सारे होंगे, आंसर will be दो हज़ार तीन सौ तीस। क्लियर है क्या, है ना। चलो आगे चलते नेक्स्ट पर, है ना, two thousand three hundred thirty will be the answer, clear. दो हज़ार पैंतालीस प्लस दो सौ पचासी है ना, दो हज़ार तीन सौ, सही ऐड किया ना, बारह तेरह, यस ठीक है, दो हज़ार तीन सौ तीस आएगा, ये सारे होंगे। आपको समझ में आया ना कैसे चेक करते हैं वो वाले तरीके से, है ना, अच्छा तरीका है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट पर, है ना, ठीक है। एक minute, wait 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 wait, पंद्रह से तो ये भी डिविजिबल नहीं है, हाउ इज इट पॉसिबल, अंतिम भाजक पंद्रह मतलब पंद्रह will be the HCF. छः सात आठ नौ दस ग्यारह, what is this? अरे गलत किया यार, रुको। दो सत्तर, दो सौ पचासी, दो सौ पचासी इंटू सात प्लस पैंतालीस। यदि पंद्रह इनका HCF है तो पंद्रह से डिविजिबल तो होना ही चाहिए। एक मिनट रुको जरा, हमने यहाँ मिस्टेक की है, एक मिनट। सात छः तीन ना, ओके पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस, पैंतालीस यहाँ आएगा तो पैंतालीस इंटू छः टू सेवेंटी, यस करेक्ट है। Two eighty five, two eighty five into seven plus पैंतालीस है ना, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, थ्री छप्पन उनसाठ पाँच चौदह पाँच उन्नीस, उन्नीस सौ पंचानवे प्लस पैंतालीस, पाँच पाँच दस तेरह चौदह दस दो हज़ार पैंतालीस, यस सही है, करेक्ट है। दो हज़ार पैंतालीस प्लस दो सौ पचासी, आठ और चार बारह तेरह तीन तेईस सौ तीस। It should be divisible by fifty. पाँच और तीन दोनों से डिविजिबल होना चाहिए, तीन छः सात आठ। एक मिनट रुको, फिफ्टीन यदि इसका लास्ट डिवाइजर है, फिफ्टीन यदि इसका HCF है, एक मिनट रुकना जरा। टू एटी फाइव है ना, फैक्टर यदि करते हैं तो फाइव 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 ज़ा ट्वेंटी फाइव है ना, फाइव सेवन ज़ा थ्री नाइनटीन ज़ा नाइनटीन वन ज़ा नाइनटीन है ना, पंद्रह पैंतालीस दस ग्यारह, कुछ तो गड़बड़ की है मैंने। चलो इसको देखते हैं दो हज़ार पैंतालीस को, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी है ना, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव। अब किससे जा रहा है? चार सौ नौ, नौ और चार तेरह, तो किसी से भी नहीं जा रहा है। सात से जा रहा है क्या? थर्टी फाइव नहीं, इलेवन से नहीं, थर्टीन नहीं, सेवनटीन नहीं, नाइनटीन नहीं, ट्वेंटी थ्री नहीं, किससे भी डिविजिबल नहीं है, चार सौ नौ। How is it possible? एक मिनट, कोई तो मिस्टेक की है हमने जोड़ने घटाने में। दो सौ सत्तर प्लस पंद्रह, दो सौ पचासी सही किया है ना, दो सौ पचासी इंटू सात प्लस पैंतालीस में गड़बड़ की है क्या? हम्म, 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 हम्म।
दो सौ पचासी इंटू सात प्लस पैंतालीस, एक मिनट रुको यार, सेवन फाइव ज़ा thirty five, three fifty six, fifty nine, five, seven to ज़ा फोर्टीन, चौदह और पाँच उन्नीस, उन्नीस सौ पंचानवे प्लस पैंतालीस, उन्नीस सौ पंचानवे प्लस पैंतालीस, अरे यार दो हज़ार चालीस आएगा ना यार, ये भगवान क्या हो गया बुद्धि को मेरी यार, दो हज़ार चालीस आएगा ना ये, क्या कर रहा हूँ मैं भी, हाँ दो हज़ार चालीस, यस। हम्म, अभी ऐड करेंगे, पाँच आठ और चार बारह, तीन तेईस पच्चीस, ये तेईस पंद्रह लिखा है ना, ये तेईस पच्चीस है, तब आंसर होगा, है ना, ठीक है। हाँ अभी सही हुआ ना यार, वही तो कहूँ, ऐड गलत कर दिया यार, ठीक है, छोटी छोटी गलतियाँ कभी कभी हो जाती है, हाँ ठीक है। चलो नेक्स्ट पर आते हैं, अगले सवाल पर, है ना। <clears throat> 91, चलिए देख लेते हैं 91 की क्या कहानी है, है ना। चार सात ग्यारह इसके क्वेश्चन है और लास्ट डिवाइजर 20 है, है ना। देखिए चार सात ग्यारह इसके क्वेश्चन है एंड लास्ट डिवाइजर इज 20, ठीक है। यहाँ भी संख्याओं का योग निकालना है तो 20 से डिविजिबल होना चाहिए, 20 से ये डिविजिबल नहीं, इसको तो पहले ही हटा दो आप, है ना। ये तो 20 से डिविजिबल है, ये भी 20 से, तीनों 20 से डिविजिबल है, तो बस अब तो नहीं चेक कर पाओगे आप। चलो ठीक है, रिमाइंडर 0, तो 20 इंटू इलेवन कितना होगा, ये 220, तो ये 220 यहाँ कॉपी हो जाएगा, 220 इंटू सात प्लस बीस है ना, तो सेवन टू ज़ा fourteen, one five four zero plus बीस है ना, फोर वन, पंद्रह सौ चालीस प्लस बीस, यानी कि कितना हो जाएगा ये 1560। अब ये यहाँ से यहाँ कॉपी किया है तो ये भी 1560 हो गया। अब 1560 into four plus two twenty है ना, प्लस टू ट्वेंटी, क्लियर। तो ज़ीरो फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर टू है ना, ज़ीरो फोर सिक्स ज़ा twenty four two, fifteen four ज़ा sixty sixty two, six two four zero plus दो सौ बीस है ना, तो कितना आएगा ये zero six four six four six zero है ना, तो आंसर will be six four. देखो ये भी, ये भी गलत किया इन्होंने, हाँ ठीक है, सिक्स फाइव सिक्स जीरो लिखा हुआ है, पागल है ना। Answer will be six four six zero, clear.
Answer will be 6460। Clear? तो सम ऑफ द नंबर यदि निकालना है, एक मिनट एक minute, sorry sorry sorry, wait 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 wait, 6460 तो केवल ये नंबर बनाया ना हमारा। अरे वेट यार, ऑप्शन कहाँ से गलत है बेचारा। 6460 तो केवल एक्स और वाई बने ना, इन दोनों को ऐड करेंगे तो 6460 प्लस 1560, 6 6 12, 10 8, 8020। यस, ये करेक्ट आंसर है ना, 8020 will be the answer. Clear है, समझ में आया ना सभी को? चलो आगे चलते हैं, नेक्स्ट पर चलते हैं ना, ठीक है। एक मिनट, बैक चलते हैं जहाँ से हमने इनिशिएट किए थे इस प्रकार के क्वेश्चन, ये यहाँ से है ना। अब 3 prime numbers, the product of first two number is 1891, product of last two number is 7, find all the numbers. अब देखिए अच्छा क्वेश्चन है, कितने प्राइम नंबर है यहाँ पर? देर आर 3 प्राइम नंबर्स है ना, first second and third, 3 prime numbers, ठीक है, है ना। इन 3 प्राइम नंबर में पहले दो प्राइम नंबर का मल्टीप्लिकेशन 1891 है ना, ठीक है। पहले दो प्राइम नंबर का, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन 1891 है, क्लियर। और इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन, लास्ट टू का मल्टीप्लिकेशन क्या है, अंतिम दो का गुणनफल 7991, क्लियर। अब ये तीनों नंबर कैसे निकालें? अब पहले तो आप एक चीज यहाँ पे समझो, ठीक है, कि तीनों प्राइम नंबर है। तीनों प्राइम नंबर यदि होंगे, ऑप्शन से भी कर सकते हो यार, है ना, ठीक है। देखो ये दो नंबर का भी यूनिट्स प्लेस 1 आ रहा है, इनका भी 1, तो 1 1 यूनिट्स प्लेस किसका आएगा? अरे यार ये तो ऐसे ही चला गया, ये भी फेल, ये भी फेल, ये भी फेल, ऑब्वियसली आंसर यही होगा। देखो ना, इसको मल्टीप्लाई करोगे इन दोनों को तो यूनिट्स प्लेस 1 आएगा क्या? नहीं आएगा। इन दोनों को मल्टीप्लाई करो यूनिट्स प्लेस 1 आएगा? नहीं आएगा। इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे सेवन वन जा सेवन आएगा यूनिट्स प्लेस, नहीं आएगा ना 1, ये भी फेल। इन दोनों को मल्टीप्लाई फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्स आएगा, नहीं आएगा ना 1, ये भी फेल, सब फेल। तो आंसर ओनली 31, 61 एंड 131 आया क्या समझ में? <clears throat> तो आंसर विल बी ओनली 31, 61 एंड 131। क्लियर, इतनी बात ठीक है ना? ये 3 नंबर आएँगे, ठीक है। अब आप चाहते हो नहीं सर ऑप्शन से नहीं, हम मेथड से करना चाहते हैं। देखिए मेथड से बताता हूं मैं आपको। यदि 3 प्राइम नंबर है, ठीक है, तो बताइए इन दोनों के मल्टीप्लिकेशन में, इन दोनों के मल्टीप्लिकेशन में एक कॉमन नंबर मल्टीप्लाई हुआ है, इन दोनों के मल्टीप्लिकेशन में, इन दोनों के मल्टीप्लिकेशन में कॉमन नंबर मल्टीप्लाई हुआ है कि नहीं हुआ है? तो दोनों का HCF निकाल ले तो वो कॉमन नंबर निकल के आ जाएगा, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर HCF निकाल ले दोनों का तो कॉमन नंबर आ जाएगा बीच का। तो चलिए निकाल लेते हैं HCF 1891, और कौन सी मेथड से निकालेंगे? डिवीजन मेथड से, है ना। तो 1891 और 7991, क्लियर? निकाल लेते हैं HCF, है ना। तो 1891 से कितनी बार जाएगा, है ना, कितनी बार जाएगा? 5 बार जाएगा। 5 बार में तो 9000 हो जाएगा। 4 बार, है ना, 4 बार जाएगा शायद, 4 बार। तो फोर वन जा फोर, फोर नाइन जा thirty six, three, four eight जा thirty two, thirty five, three, four one जा four, five six seven, five six four, है ना। चलो माइनस करते हैं। 11 में से 4 गया तो 7, आठ में से आठ में से 6 गया तो 2, है ना, ठीक है। 9 में से 5 गया तो 4, 0, ठीक है। अब इसके सामने इसको लाओ 1891 को। चलो कितनी बार जाएगा ये? 4 टाइम्स, हाँ 4 टाइम्स जाएगा। चौवन एक सौ आठ, सत्रह, सत्रह सौ आठ, है ना, ठीक है। 11 में से 8 गया तो 3, 8 1, 183 के सामने ले आते हैं 427 को। अब देखो 183 से कितने टाइम्स जा रहा है ये? 2 बार, 3 बार में बड़ा हो जाएगा नहीं, यस 2 बार में जाएगा। 366, 1, 6, 61, 61 के सामने 183 आ जाएगा। 61 से 3 टाइम्स में डिजोल्व हो जाएगा पूरा। आ गया रिमाइंडर 0 0, तो लास्ट डिवाइजर 61 will be the HCF। तो HCF 61 है, मतलब कॉमन नंबर आ गया 61। HCF 61 मतलब बीच वाला नंबर 61 है, तो बीच वाला नंबर इसी में 61 है ना, यहाँ भी है बट ये ठीक है। अब ये दूसरा नंबर निकालना है तो इसमें क्या मल्टीप्लाई करें कि 1891 आ जाए। तब सीधी सी बात है ना यार, 61 से इसमें डिवाइड देते थे तो ये नंबर आ जाएगा, समझ रहे हो क्या? 1891 में आप 61 से डिवाइड दे दीजिए, 61 थ्री ज़ा वन एटी थ्री, तो 61, 61 वन ज़ा 61, 0 0, 31 आएगा दूसरा नंबर, 31। आप समझ रहे हो ना, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन यदि ये है तो इसमें इससे डिवाइड देंगे तो ये नंबर आ जाएगा। अब इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन ये है तो इससे इसमें डिवाइड देंगे तो ये आ जाएगा। 61 से सेवन डबल नाइन वन में डिवाइड देते हैं, ओरली डिवाइड देते हैं, ये पेन चलाने की ज़रूरत नहीं होती इतनी। तो 61 से डिवाइड देते हैं, कितनी बार में जाएगा ये? एक ही बार में, तो 8 आएगा या 1 आएगा। क्लियर, ठीक है ना। अब यहाँ से यदि हम देखते हैं, है ना, ठीक है, 1 आएगा और 8 आएगा, क्लियर, ठीक है ना। अब क्या करें हम यहाँ पर 9 कॉपी कर लेते हैं नीचे, 61 से 3 टाइम्स जाएगा, 183 कितना आएगा, 61, 61 वन ज़ा 61, 0 0, क्लियर। तो 131, तो तीसरा नंबर आएगा 131। समझ में आया कैसे किया? तो 31, 61 एंड 131, क्लियर है क्या इतनी बात सभी को, है ना? 31, 61 एंड 131, क्लियर, ठीक है।
<clears throat> चलो आगे चलते हैं, नेक्स्ट पर है ना अगला सवाल, ठीक है, क्लियर है ना? नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये कर चुके हैं हम, ये भी नहीं, मतलब अभी करना नहीं है, ये भी हम कर चुके हैं शायद ना, कर लेते हैं, नहीं किया होगा शायद। चलो 36 सेकंड, 40 सेकंड और 48 सेकंड है ना, ठीक है, 36, 40 और 48, क्लियर, ठीक है। कुछ नहीं करना होता इसमें, lcm निकालना होता, शायद मैंने बताया था, याद आ रहा है मुझे, इस प्रकार के क्वेश्चन है ना। 36, 40, 48 का lcm निकाल लेते हैं ना, तो क्या आ जाता है lcm देख लेते हैं, है ना, ठीक है। तो किससे जा रहा है ये, 4 से, 4 नाइन ज़ा, 4 टेन ज़ा एंड 4 ट्वेल्व ज़ा। फिर किससे जा रहा है, 2 से जा रहा है, 2 फाइव ज़ा टेन, 2 सिक्स ज़ा ट्वेल्व। फिर किससे जा रहा है, फिर 2 से जा रहा है, 9 5 एंड 3। अब किससे जा रहा है, 3 से, 3 थ्री ज़ा नाइन फाइव वन, फिर 3 से 1 5 बचा, फिर 5 से, तो lcm आएगा फोर टू जा एट टू जा सिक्सटीन, फोर्टी एट, फोर्टी एट थ्री ज़ा एक सौ, एक सौ चौवालीस, पंजे सात सौ बीस, तो lcm आएगा 720 सेकंड। अब सेकंड को मिनट में कैसे बदलें, बाई सिक्सटी, जीरो जीरो कैंसिल, तो बताइए 12 मिनट आएगा आंसर इसका। Answer will be 12 minutes. बोलो क्लियर है क्या इतनी बात सभी को? So answer will be 12 minutes, ठीक है। चलो और आगे चलते हैं, नेक्स्ट पर चलते हैं ना, ठीक है। हम्म, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। भाग के किसी प्रश्न में भाजक डी भागफल क्यू से 10 गुना और शेषफल आर से 5 गुना। अब एक चीज समझो आप लोग पहले तो, जैसे कोई नंबर है 20, 20 में डिवाइड देना है 6 से, तो छः तीन अट्ठारह, रिमाइंडर 2 आएगा क्या? क्लियर। अब आप समझो, इसको बोलते हैं भाजक, मतलब कि डिवाइजर, इसको बोलते हैं क्वोशेंट, मतलब कि भागफल, ये होता है रिमाइंडर, मतलब कि शेषफल, और ये होता है भाज्य मतलब कि डिविडेंड। ये चार चीजें हैं ना, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए, है ना। तो देखिए सभी लोग ध्यान से, ठीक है, चार चीजें, ठीक है। ये भाजक है मतलब कि डिवाइजर, ये क्वोशंट है मतलब कि भागफल, ये रिमाइंडर है मतलब कि शेषफल, और ये डिविडेंड है मतलब कि भाज्य। क्लियर? अब आप देखिए यहाँ पर कहानी क्या है, ध्यान दीजिए, है ना, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को हम करते हैं। अच्छा एक चीज आप यहाँ समझो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके इसमें जोड़ दें तो 20 बन जाता है, यानी कि छः थिया अट्ठारह प्लस दो बराबर बीस है कि नहीं है? क्लियर? तो छः क्या है, भाजक, तो एक फॉर्मूला बनेगा, भाजक इंटू भागफल धन शेषफल बराबर भाज्य। आया समझ में? मतलब divisor into quotient plus remainder is always equal to dividend. आया क्या समझ में ये रिलेशन? ठीक है, मतलब इसको छोड़ो, यहां से रटो सीधे कि इन दोनों को मल्टीप्लाई करके यदि इसमें ये जोड़ दे तो ये मिल जाता है। क्लियर? <clears throat> अब हम इस क्वेश्चन को करते क्या है कहानी, है ना, देख लेते हैं, ठीक है। भाग के किसी प्रश्न में भाजक डी भागफल क्यू से 10 गुना है, भाजक डी भागफल से द-, मतलब इसका 10 गुना है ये, इसका कितना गुना है ये, 10 गुना, इसका 10 गुना है ये, ऐसा बोला उसने, ठीक है, है ना। Divisor D is 10 times the quotient and 5 times the remainder. Remainder का 5 गुना है, रिमाइंडर का कितना गुना है, 5 गुना। समझो बात को, है ना। ये जो भाजक है ये भागफल का 10 गुना है और शेषफल का कितना गुना है, 5 गुना है। ये जो भाजक है भागफल का 10 गुना है और शेषफल का कितना गुना है, 5 गुना। क्लियर इतनी बात, ठीक है। अब आप ध्यान से देखो, कुछ दिया है क्या, आर बराबर 46 दिया है, 46 रिमाइंडर 46, तो 46 का 5 गुना कर ले तो ये 230 आ जाएगा क्या, 46 का 5 गुना कर लो 230, और इसका 10 गुना 230 है खुद 23 होगा, सोचो ना।
किसी का दस गुना है, जैसे पाँच का दस गुना पचास है, तो वो खुद नंबर कैसे निकालोगे? इस गिरो कम कर दो, पता चलेगा खुद नंबर क्या था। तो तेईस था कि नहीं था? क्लियर। अब हमें क्या निकालना है इसमें, भाज्य क्या होगा, द डिविडेंड विल बी. तो आप जानते हो भाज्य कैसे निकालते हैं, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके इसमें यदि इसको जोड़ दे तो भाज्य आ जाएगा। तो दो सौ तीस इंटू तेईस प्लस छियालीस, समझ रहे हो क्या? दो सौ तीस इंटू तेईस प्लस छियालीस ना, तेईस प्लस छियालीस, क्लियर। तो ये पाँच हजार दो सौ नब्बे प्लस फोर्टी, क्लियर है ना, ठीक है। तो बारह ऐड कर लेते हैं तो ये आएगा पाँच हजार तीन सौ छत्तीस। तो आंसर विल बी पाँच हजार तीन सौ छत्तीस, ये वाला है ना, ठीक है। आया क्या, समझ आया सभी को? आंसर विल बी पाँच हजार तीन सौ छत्तीस। तो ये समझ में आया ना ये क्या गेम है? बस ये कहानी बनाई थी मैंने रिलेशन समझाने के लिए आपको, है ना, कौन क्या क्या है, बाकी बस जैसा बोला वैसा फॉलो फॉलो अप लेना है हमें, तो आंसर आएगा, है ना। चलो नेक्स्ट वाले पर चलते हैं। Eighty five gives two times their difference is quotient and thirty is remainder, ठीक है। देखो <clears throat> क्या है कहानी, ध्यान देना सभी लोग, है ना, ठीक है। हम्म <clears throat> देखिए, यदि किसी संख्या को पाँच सौ पचपन और चार सौ पैंतालीस के योग से विभाजित किया जाए, है ना, a number when divided by the sum of five fifty five and four forty five, है ना, फाइव फिफ्टी फाइव और फोर फोर्टी फाइव कितना होता है वैसे, हजार, हजार है ना, ठीक है। तो दोनों के सम से यदि किसी न तो उसका भागफल संख्याओं के अंतर का दो गुना होता है ना, हजार से डिवाइड करें तो उसका भागफल संख्याओं के अंतर का दो गुना होता है। तो इन दोनों संख्याओं का अंतर कितना, एक सौ दस है ना, अंतर एक सौ दस है ना, जीरो वन वन यस एक सौ दस। तो इस अंतर का ये अंतर है, संख्याओं के अंतर का कितना गुना होता है? संख्याओं के अंतर का दो गुना होता है, है ना। तो भागफल यानी कि क्वोशंट संख्याओं के अंतर का दो गुना, तो 110 का दो गुना यानी कि 220 आएगा ये। क्लियर। तथा शेषफल 30 रहता है। रिमाइंडर कितना दिया है? 30, रिमाइंडर 30। तो बताइए नंबर बन जाएगा क्या? तो कैसे बनाते पता है ना आपको, इन दोनों को इंटू करो और उसमें इसको ऐड कर दो। तो इन दोनों को मैं इंटू करेंगे तो 220 इंटू हज़ार करेंगे तो बताइए 2,20,000 आ जाएगा क्या ये, प्लस 30 है ना। तो 2,20,000 प्लस 30, तो 2,20,030। क्लियर है क्या इतनी बात है ना? आया क्या समझ आया सभी को ये, है ना? ठीक है, चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट पर, है ना। 2,20,030, क्लियर आया ना, समझ में आया ना ये क्वेश्चन सभी को? चलो नेक्स्ट पर चलते हैं, अगले सवाल पर, है ना। ये भी वैसा ही क्वेश्चन है, है ना। देखिए, When a number x is divided by a divisor, it is seen that the divisor is 4 times the quotient, है ना। कहानी क्या है, यदि किसी संख्या x को किसी विभाजक से विभाजित किया जाता है तो विभाजक बराबर भागफल का 4 गुना बराबर शेषफल का 2 गुना। सुनिए, 1 2 और 3, है ना। यदि किसी संख्या x को किसी विभाजक से विभाजित किया जाए, संख्या x को विभाजक, ये विभाजक है, डिवाइजर है ना, भागित किया जाए तो विभाजक बराबर, ये रिलेशन दिया है, विभाजक, ये विभाजक है, दिस इज डिवाइजर, विभाजक, ये भागफल है और ये शेषफल है। चलो, तो विभाजक बराबर भागफल का 4 गुना बराबर शेषफल का दुगना। तो विभाजक बराबर भागफल का 4 गुना बराबर शेषफल का दुगना, ये हमें दिया है, ठीक है। और शेषफल 80 दिया है, शेषफल कितना दिया है? 80। अब शेषफल का वैल्यू 80 रख दें यहाँ पर, तो बताइए 160 हो गया ना, ठीक है। भागफल गुणा 4 बराबर विभाजक, तो विभाजक तो सीधे 160 आ गया, 160 है ना। अब विभाजक, विभाजक आ गया 160, क्लियर इतनी बात, ठीक है। विभाजक आ गया 160 है ना, विभाजक 160 आ गया, ठीक है, है ना। अब भागफल इंटू 4 है ना, तो भागफल इंटू 4 बराबर भी 160 है।
तो भागफल बराबर कितना आया? 40। क्लियर? तो भागफल कितना आया? 40। क्लियर? और शेषफल तो दिया ही है ना 80, शेषफल को 80 रख दो। तो x की वैल्यू निकालनी होगी और क्या, तो x का मान है तो कुछ नहीं करेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, उसमें इसको ऐड कर देंगे तो आ जाएगा। तो 160 इंटू चालीस करेंगे तो 6400 आएगा, प्लस 80, तो 6400 प्लस 80, तो value of x will become 6480। Clear? ये आंसर आएगा। आता है क्या समझ? तो आंसर विल बिकम 6480। क्लियर इतनी बात सभी को है ना? ठीक है, आंसर विल बिकम 6480। ठीक है, नेक्स्ट आगे चलते हैं। ये कर चुके हम, ये डिफरेंट है, ये नहीं करना अभी, ये भी हम कर चुके हैं शायद, है ना? हाँ कर चुके हैं। ठीक है, HCF by long division method ये कर लिया ना हमने, हाँ कर लिया, ये भी कर लिया, ओके ठीक है। ये नहीं, ये नहीं, ये भी नहीं। HCF of each pair is 3 and the LCM of all the four numbers is इसको 16। ठीक है, हर एक पेयर का HCF 3 है, है ना? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। When divided by 9 gives remainder and when divided by gives remainder 7, process go on. By 2 gives remainder 1, find number. अच्छा ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, इसको भी करेंगे अभी, है ना। आगे sum of two numbers, LCM of both the numbers is 504। ये क्वेश्चन भी नहीं किया हमने, अभी करेंगे, है ना, ये भी करना है। ठीक है, ये तो कर लिया शायद हमने ना, हाँ। Sum of all the numbers is 108, ठीक है, and their HCF is 144, ठीक है, हम्म, ठीक है, 100 क्वेश्चन है टोटल, है ना। तो चलो ये वाली क्लास तो हम यहीं पर एंड करते हैं, अब हम नेक्स्ट वाली क्लास में आगे कंटिन्यू करेंगे, बचे हुए क्वेश्चन नेक्स्ट वाली क्लास में खत्म हो जाएंगे। ठीक है, चलो okay, so thank you very much and all the very best, thank you.